नमस्कार, INBCN NEWS के प्रदेश की खबरों में मैं ऐश्वर्या आपका स्वागत करती हूँ। बढ़ते हैं आज के उत्तर प्रदेश की खबरों की ओर। फिरोजाबाद में उपसभापति के लिए चुनाव प्रक्रिया संपन्न हुई, जिसमें योगेश शंखवार ने अपने प्रतिद्वंदी को दो वोटों से हराकर जीत हासिल की। वहीं मौके पर मौजूद कार्यकारिणी सदस्यों और सभासदों ने योगेश शंखवार का फूलमाला पहनाकर जोरदार स्वागत किया। फिरोजाबाद स्थित पालीवाल हॉल में मंगलवार को उपसभापति पद के लिए चुनाव कराया गया। इस पद के लिए योगेश शंखवार और रेखा यादव ने नामांकन किया, जिसमें कार्यकारिणी के 12 सदस्यों द्वारा मतदान किया गया। इसके पश्चात चुनाव परिणाम के लिए गिनती शुरू हुई, जिसमें योगेश शंखवार को कुल सात मत प्राप्त हुए। वहीं रेखा यादव को कुल पाँच मत मिले, जिसमें योगेश शंखवार ने प्रतिद्वंदी रेखा यादव को दो वोटों से हराकर विजय हासिल की।
कार्यकारिणी के हमारे कुल बारह सदस्य हैं, जिनको अपने बीच से उपसभापति का चुनाव करना था। उसी के लिए आज ये चुनाव प्रक्रिया यहाँ पर संपन्न हुई है जीवाराम हॉल में। हमारे सामने दो कैंडिडेट थे जिन्होंने अपना नामांकन किया था, मैं श्री योगेश सिंह संखवार और श्रीमती रेखा यादव। इन दोनों में से श्री योगेश सिंह संखवार को सात मत प्राप्त हुए और श्रीमती रेखा यादव को पाँच मत प्राप्त हुए हैं।
योगेश शंखवार की जीत पर वहाँ मौजूद लोगों ने उनका फूल माला पहनाकर जोरदार स्वागत किया।
क्या कहना चाहेंगे?
ये जीत महापौर माननीय विधायक जी की, माननीय नगर आयुक्त जी की और हमारे पूरे सदन की, जितने हमारे पार्षद हैं सबकी जीत है और ईमानदारी की जीत है।
कार्यकारिणी समिति के उपसभापति हेतु एक चुनाव रखा गया, जिसमें हमारे दोनों प्रत्याशी थे श्री योगेश सिंह शंखवार जी और श्रीमती रेखा यादव जी, जिसमें श्रीमत श्री योगेश शंखवार जी को सात वोटों से विजयी हुए हैं और श्रीमती रेखा यादव जी को पाँच वोट पड़े हैं।
वहीं नगर आयुक्त ने योगेश शंखवार को प्रमाण पत्र देकर बधाई दी। इस मौके पर नगर निगम की मेयर नूतन राठौर सहित सभी पार्षद और कार्यकारिणी सदस्य भी मौजूद रहे। INBCN NEWS के लिए फिरोजाबाद से रिहान अली की रिपोर्ट। दस दिन पूर्वक हुई हत्या का पुलिस व एसओजी ने खुलासा किया। महिला सहित तीन आरोपी गिरफ्तार किए गए। प्रेम प्रसंग को लेकर हुई थी हत्या। थाना ढोलना क्षेत्रांतर्गत हुई हत्या का कासगंज पुलिस ने सफल अनावरण किया। दो अभियुक्त व एक अभियुक्ता गिरफ्तार की गई। घटना में प्रयुक्त गमछा बरामद किया गया। अवैध संबंधों के चलते हत्या हुई थी। थाना ढोलना क्षेत्रांतर्गत ग्राम तैयबपुर कमालपुर निवासी रामोतार पुत्र कल्लू सिंह दिनांक 18 दिसंबर की रात्रि को खेत पर रखवाली कर रहा था, लेकिन सुबह घर वापस नहीं लौटने पर परिजनों ने तलाश की तो रामतोआर का शव हजार नहर पुल के पास कोटरा गांव को जाने वाली सड़क पर पाया गया था। मृतक के भाई राजेंद्र सिंह द्वारा अज्ञात अभियुक्तों के विरुद्ध थाना ढोलना पर अभियोग पंजीकृत कराया गया था।
पुलिस अधीक्षक कासगंज श्री मनोज कुमार सोनकर द्वारा एक घटना चुनौती के रूप में लेकर घटना के शीघ्र सफल अनावरण कर घटना संलिप्त अभियुक्तों की गिरफ्तारी का खुलासा किया। पुलिस ने पूछताछ के दौरान गिरफ्तार अभियुक्त नेक से उर्फ ओम प्रकाश द्वारा बताया गया कि ग्राम तैयबपुर कमालपुर में उसके द्वारा जमीन पट्टे पर लेकर खेतीबाड़ी का काम शुरू किया गया था। इसी दौरान अभियुक्त नेकसे के अवैध प्रेम संबंध मृतक राम तोवार के पत्नी गुड़िया से हो गए। कुछ दिन पश्चात मृतक को नेकसे और गुड़िया के प्रेम प्रसंगों के बारे में पता चल गया तथा मृतक द्वारा प्रेम प्रसंगों का कड़ा विरोध किया जाने लगा।
और अभी कुछ दिन पहले ही घया नहर के किनारे जो है और एक डेड बॉडी पाई गई। उसके आधार पर परिजनों का तहरीर दिया गया और तहरीर के आधार पर मुकदमा पंजीकृत किया गया। छानबीन शुरू की गई और तमाम सीडीआर अवलोकन के आधार पर, पूछताछ के आधार पर यह पाया गया कि मृतक की पत्नी एवं वहाँ के दो लोगों के द्वारा जो भी संबंध आए उनके आधार पर जो है उनको दोषी माना गया। उनके द्वारा बताया गया कि कहाँ पर किस प्रकार की घटना उन्होंने कारित किया और कहाँ पर ले जाके उन्होंने उसको मारा।
आरोपी नेकसे एवं गुड़िया द्वारा योजनाबद्ध तरीके से रामोतार को घर से बाहर भेजकर आरोपी नेकसे द्वारा अपने अन्य साथी राजू के साथ मिलकर शराब पिलाने के बहाने कोटरा गांव के पास ले जाकर गमछे से गला घोंटकर हत्या कर दी गई। INBCN NEWS के लिए कासगंज से फहीम की रिपोर्ट। लखीमपुर के सदर थाना क्षेत्र में हो रहे अवैध लकड़ी कटान को लेकर आईजी लक्ष्मी सिंह ने मौके पर छापा मारा। एलआरपी चौकी इंचार्ज और दो सिपाहियों को निलंबित किया। लखीमपुर के सदर थाना क्षेत्र के एलआरपी चौकी अंतर्गत बाजपेयी मोहल्ले में पेड़ों के हो रहे चोरी छुपे अवैध कटान के बारे में पुलिस अधीक्षक खीरी को जानकारी दी गई थी, जिसके बाद पुलिस अधीक्षक खीरी विजय ढूल ने इस अवैध कटान को रोकने और तत्काल ठोस कार्यवाही के लिए चौकी प्रभारी एलआरपी को निर्देश दिए थे, लेकिन इसके बावजूद पेड़ों का अवैध कटान नहीं रुका, जिसके बाद आईजी लखनऊ जोन लक्ष्मी सिंह ने खुद मौके पर पहुंचकर स्थिति का जायजा लिया, जहां पाया कि पेड़ों का अवैध कटान हो रहा है, जिस पर कार्रवाई करते हुए आईजी जोन लक्ष्मी सिंह ने चौकी प्रभारी और बीट के दो सिपाहियों को तत्काल निलंबित कर दिया। वहीं सीओ सदर को निर्देश दिया है कि जो पेड़ काटे गए हैं इनको जब्त कर अपराधियों को हिरासत में लेकर कार्रवाई करे।
ये हमारे संज्ञान में आया था, एक समाचार पत्र में छपा था कि एक व्यक्ति पुलिस ऑफिस में गया, उसने पेड़, अवैध पेड़ कटान की शिकायत की थी और उस पर निर्देशित किया गया था चौकी प्रभारी को। उसके बावजूद मौके पर पाया गया कि पेड़ न केवल कट गए बल्कि उनकी ढुलाई हो गई और गत रात भी इसकी ढुलाई होती रही है। मौके पर ही चौकी प्रभारी से वार्ता करने पर काफ़ी तथ्य, आपत्तिजनक तथ्य संज्ञान में लाए गए हैं। इसमें हमारे द्वारा इस कटान को रोकने के लिए इसमें सफल न होने पर अज्ञात पुलिसकर्मियों और वन कर्मियों के खिलाफ मुकदमा लिखाने के लिए निर्देशित किया गया है।
आईजी जोन लखनऊ लक्ष्मी सिंह लखीमपुर दौरे पर है, जहां आईजी लखीमपुर खीरी के अपराधों और उसके निस्तारण का जायजा ले रही है। INBCN NEWS के लिए लखीमपुर खीरी से फारूक हुसैन की रिपोर्ट। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा मिशन प्रेरणा के तहत प्रदेश में शिक्षा में सर्वांगीण विकास हेतु निरंतर प्रयास किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में शिकारपुर क्षेत्र के प्राथमिक विद्यालय गोमतपुर में शिक्षकों की मासिक समीक्षा बैठक आयोजित की गई। बैठक का आयोजन एआरपी शिकारपुर डॉक्टर मनमोहन रोहिला के मार्गदर्शन में किया गया। एआरपी शिकारपुर के द्वारा अध्यापकों को विद्यालयों के उन्मुखीकरण से जुड़ी महत्वपूर्ण बिंदुओं जैसे मिशन प्रेरणा की रूपरेखा, प्रेरणा लक्ष्य, प्रेरणा सूची, प्रेरणा तालिका, प्रिंट रिच कक्षा कक्ष, टीएलएम तथा नवाचारों का प्रयोग, ई पाठशाला, दीक्षा एवं रीड एलिंग ऐप का प्रयोग तथा ऑनलाइन शिक्षण प्रशिक्षण के संबंध में विस्तृत जानकारी प्रदान की गई। विशिष्ट अतिथि थाना जहांगीराबाद के एसएसआई लोकेंद्र सिंह ने विद्यालय के शैक्षिक परिवेश से प्रभावित होकर बोले कि वाकई अब बेसिक शिक्षा का कायाकल्प होने जा रहा है। बैठक के दौरान अन्य सभी शिक्षक संकुल तथा अध्यापकों ने शैक्षिक नवाचार के संबंध में अपने विचार रखे। बैठक व्यवस्था का आयोजन सौरभ गोयल के द्वारा तथा संचालन महेंद्र सिंह के द्वारा किया गया। बैठक के दौरान सौरभ गोयल, महेंद्र सिंह, प्रीति, सपना, भावना, शिखा, तुलसीराम, अरविंद, मुजाहिद, अनिल, तेजेंद्र, विनोद, राकेश, सुमन, शिखा आदि दर्जनों शिक्षक गण उपस्थित रहे। INBCN NEWS के लिए बुलंदशहर से जावेद खान की रिपोर्ट। जिलाधिकारी श्री राकेश कुमार मिश्र ने विकास खंड कन्नौज ग्राम नजीरापुर के उच्च प्राथमिक विद्यालय नजीरापुर में चौपाल की अध्यक्षता करते हुए उपस्थित अधिकारियों व कर्मचारियों को निर्देश दिए। उन्होंने सोशल डिस्टेंसिंग के दृष्टिगत सभी ग्रामवासियों को एक दूसरे से उचित दूरी बनाए रखने, फाइलेरिया हेतु दवाई सभी द्वारा लिए जाने एवं गरीबी रेखा से नीचे व्यक्तियों हेतु शासन द्वारा पाँच लाख तक के मुफ्त इलाज हेतु गोल्डन कार्ड बनवाने जैसी अन्य प्रमुख योजनाओं की जानकारी देते हुए उनकी समस्याएं सुनी एवं मौके पर समस्याओं के निस्तारण हेतु आवश्यक निर्देश दिए। उन्होंने उच्च प्राथमिक विद्यालय में कार्यरत शिक्षकों की उपस्थिति पंजिका का अवलोकन किया, जिसमें से कार्यरत कुल 12 शिक्षकों में से तीन आकस्मिक अवकाश पर पाए गए, जिसके उपरांत उन्होंने विद्यालय से संचालित कराई जा रही डिजिटल पाठशाला के संबंध में आवश्यक जानकारी करते हुए उपस्थित खंड शिक्षा अधिकारियों को शिक्षकों की मदद से ग्राम के गरीबी रेखा से नीचे गुजर बसर करने वालों हेतु गोल्डन कार्ड बनवाने के भी निर्देश दिए। श्री मिश्रा ने श्रीमती सुशीला पत्नी राजेंद्र को पारिवारिक लाभ दिलाने हेतु मौके पर पंजीकरण संस्था से जिला समाज कल्याण अधिकारी को अवगत कराते हुए लाभ न दिए जाने का कारण स्पष्ट करते हुए नियमानुसार कार्यवाही कर लाभ दिलवाए जाने के निर्देश दिए। उन्होंने सभी अधिकारियों को स्पष्ट निर्देश दिए कि शासन की योजनाओं से कोई भी पात्र व्यक्ति वंचित न रहे।
इसी क्रम में उन्होंने श्री वासुदेव, राम बहादुर, राजेंद्र शर्मा आदि व्यक्तियों की समस्याओं को सुनते हुए तत्काल लेखपाल एवं उपजिलाधिकारी सदर को संबंधित अधिकारी को प्रकरण की स्थिति बताते हुए शीघ्र निस्तारण के निर्देश दिए। उन्होंने ग्राम के प्रधान श्री कृष्ण प्रताप सिंह एवं ग्रामवासियों से गाँव की समस्याओं के संबंध में भी पूछा, जिसमें पेयजल हेतु हैंडपंप की समस्या विशेष रूप से बताई गई। जिलाधिकारी ने शिकायतकर्ता श्री राजेंद्र शर्मा की खतौनी एक वर्ष से ऊपर होने पर भी अभी तक खतौनी में उचित अंकन न दर्ज करने की शिकायत पर संबंधित लेखपाल श्री अजय कुमार हेतु उपजिलाधिकारी सदर को प्रकरण में दोहाई पाए जाने पर कठोर कार्रवाई किए जाने के निर्देश दिए। उन्होंने ग्रामवासियों से फाइलेरिया हेतु दवाई स्वास्थ्य विभाग की विभिन्न टीमों द्वारा लिए जाने की पुष्टि की एवं दवाई के महत्व को समझाते हुए एवं गरीबी रेखा से नीचे व्यक्तियों हेतु शासन द्वारा पाँच लाख तक के मुफ्त इलाज हेतु गोल्डन कार्ड बनवाने हेतु आवश्यक जानकारी दी। चौपाल के दौरान पुलिस अधीक्षक श्री प्रशांत वर्मा, उप जिलाधिकारी सदर श्री गौरव शुक्ला, क्षेत्राधिकारी सदर, तहसीलदार सदर सहित संबंधित लेखपाल, कानून गो व ग्रामवासी उपस्थित रहे। INBCN News के लिए कन्नौज से शिवम दुबे की रिपोर्ट। दन्नाहार पुलिस ने सगे चाचा के हत्यारों को गिरफ्तार किया। मुखबिर की सूचना पर थाना दन्नाहार पर पंजीकृत हत्या के अपराधी सामान सहित कहीं जाने की फिराक में थे। अमलेश चंद्र प्रकाश पुत्रगण स्वर्गीय सोनेलाल, भजनलाल पुत्र लालाराम हरि सिंह को गिरफ्तार किया गया। विगत 25 दिसंबर को लल्लू सिंह की गला दबाकर हत्या की गई थी। जमीन को लेकर अपने सगे चाचा लल्लू सिंह की हत्या की थी। मृतक लल्लू सिंह की एक लड़की थी और बेटा नहीं था। मृतक लल्लू सिंह ने 18 साल पहले पाँच बीघा अपनी बेटी देवकुमारी के नाम कर दिया था। 28 नवंबर को लल्लू सिंह ने भतीजों के नाम पर अपना हिस्सा कर दिया था। चचेरी बहन देवकुमारी और बहनोई अनिल कुमार ने इसका विरोध किया। हत्यारोपियों ने सोचा कि कहीं उनका चाचा लल्लू सिंह कहीं अपनी बेटी की बातों में आकर बैनामा निरस्त न कर दे। दन्नाहार थाना क्षेत्र के ग्राम हरि सिंह का मामला है। INBCN News के लिए जनपद मैनपुरी से मोहम्मद आसिफ की रिपोर्ट। वर्ष के पहले दिन ही जिलाधिकारी को जनता की सेवा करने और प्रधानमंत्री के महत्वाकांक्षी पीएम आवासीय योजना में बेहतर कार्य करने के लिए अवार्ड से नवाजा जाएगा। पीएम शहरी योजना के श्रेष्ठ क्रियान्वयन के लिए मिर्जापुर को प्रदेश के दो अन्य जिलों के साथ चुना गया है। जिले के लिए नया वर्ष 2021 का पहला दिन ही ऊर्जा से भरपूर हर्षित होकर आएगा। पूरे देश में प्रधानमंत्री आवास योजना के क्रियान्वयन में सर्वश्रेष्ठ चुने गए जिलों में उत्तर प्रदेश का मिर्जापुर प्रथम पायदान पर है, जबकि राजधानी लखनऊ द्वितीय और संत कबीर नगर तृतीय पायदान पर है। मिशन निदेशालय प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना लखनऊ के द्वारा जिलाधिकारी सुशील कुमार पटेल को इस आशय की जानकारी दी गई है।
ये आवास एवं शहरी कार्य मंत्रालय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के 21 दिसंबर का एक पत्र आया था, जिसके तहत ये सूचित किया गया था कि जनपद मिर्जापुर के नगर निकाय में प्रधानमंत्री आवास शहरी योजना के अंतर्गत कार्य अच्छा हुआ है। इसके अतिरिक्त उत्तर प्रदेश के दो जनपद और हैं, लखनऊ और संत कबीर नगर। इन तीन जनपद को चयन किया गया है, जिसको पुरस्कृत किए जाने के लिए संबंधित में अवगत कराया गया है। ये कार्यक्रम जो है एनआईसी के वर्चुअल माध्यम से एक तारीख को ग्यारह बजे रखा गया है और इसमें उपस्थित करने के लिए आग्रह भी रखा गया है। तो ये बड़ा हर्ष का विषय है कि मिर्जापुर जनपद के नगर निकाय का भी चयन हुआ है।
पीएम आवास योजना का चयन नगरीय विकास अभिकरण द्वारा किया जाता है, जिसके अध्यक्ष जिलाधिकारी ही है। वर्ष के प्रथम दिन 1 जनवरी 2020 को दिन में 11 बजे गौरवान्वित महसूस करने वाला क्षण होगा। INBCN News के लिए मिर्जापुर से अजय दुबे की रिपोर्ट। INBCN News की प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। अन्य खबरों से हम आपको यूँ ही रूबरू करवाते रहेंगे। देखते रहिए INBCN News. नमस्कार।